Is brought to you by KuKu FM. Download the app now.
कैसा दिलचस्प नज़ारा होगा, एक नौजवान लोकसभा में सांसद की शपथ लेता है और उसके सामने वाली बेंच पर बैठे हैं प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, जो अपना दूसरा चुनाव जीत कर आए हैं। कैसा दिलचस्प नज़ारा होगा जब यही नौजवान दशकों बाद एक आखिरी दफ़ा लोकसभा के सांसद की शपथ लेता है तो सामने की बेंच पर बैठे हैं उसी परिवार के राहुल गांधी। इतना विस्तृत संसदीय अनुभव, इतना विस्तृत व्यक्तित्व, जिसका नाम है Atal Bihari Vajpayee. Kitabwala के एक और अंक में आपका स्वागत है। आप शुरुआती भूमिका से समझ गए होंगे कि आज किस व्यक्तित्व और उसके इर्द गिर्द रची गई किताब पर बात होगी। किताब Atal Bihari Vajpayee, India's most loved prime minister, वो प्रधानमंत्री जिसे भारत ने सबसे ज्यादा प्यार किया। ये लेखक के शब्द हैं, लेखिका to be precise Sagarika Ghose. इस किताब को पब्लिश किया है जगरनॉट ने। हार्डबाउंड की कीमत 799 रुपये। I am sure इसके आगे पेपर बैग संस्करण भी आएंगे, किंडल संस्करण और जगरनॉट की ऐप पर भी संस्करण उपलब्ध होंगे जहां पर कीमत कम होगी। ये कीमत पर अतिरिक्त जोर मेरा इसलिए रहता है क्योंकि कई नौजवान, कई विद्यार्थी इस बारे में बहुत पूछते हैं और मैं नहीं चाहता हूं कि आप डाउनलोड की राह पर जाएं, इसलिए कीमत के बारे में ये विस्तार। हमारे साथ kitabwala में मौजूद हैं Sagarika Ghose, मशहूर पत्रकार। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, thank you Saurabh.
पिछली दफ़ा हम लोग मिले थे जब आपने इंदिरा पर किताब,
बहुत अच्छा लगता है मुझे kitabwala पे आने में और lallantop में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
and the only couple who appeared on Kitabwala, I must add.
The Lallantop की kitabwala की हुई है KuKu FM के साथ साझेदारी। यहाँ आप सुन सकते हैं बहुत सी ऑडियो बुक्स। lallantop के दर्शकों के लिए खास ऑफर, प्रोमो कोड LT50 का कीजिए इस्तेमाल और पाइए KuKu FM के Premium सब्सक्रिप्शंस पर छूट।
तो बिल्कुल शुरुआत से करते हैं। आपने जब इंदिरा की Biography लिखी तो लिखा कि India's most fearless powerful prime minister, और इनके में लिखा मोस्ट लव्ड।
Powerless, powerful, powerful.
तो ये चुनाव कितना मुश्किल था?
ये बात ये है सौरभ कि मेरा कॉन्ट्रैक्ट है जगरनॉट पब्लिशर्स के साथ और मैं 3 प्रधानमंत्री के ऊपर Biography लिख रही हूँ।
अच्छा, मतलब अभी एक और आनी है।
पहली बायोग्राफी थी on Indira Gandhi, most powerful. Second Atal Bihari Vajpayee, most loved. और एक तीसरे प्रधानमंत्री भी हैं, पर वो कौन है मैं ये नहीं बता सकती हूँ। पर उस पर भी मैं अभी काम कर रही हूँ और शायद 2024 2025 में वो पब्लिश हो जाएगी।
इंटरेस्टिंग। तो ये मोस्ट लव्ड वाली लाइन कहाँ से आई?
मोस्ट लव्ड इसीलिए हमने रखा है क्योंकि देखिए Vajpayee के बारे में ऐसे बहुत कम लोग हैं जो Vajpayee को नफरत करते हैं। मतलब अगर आप Vajpayee के बारे में देखिए तो सभी लोग, कांग्रेस के लोग या वाम के लोग या उनके अपने पार्टी के लोग, वो सब एक Vajpayee का नाम लेते ही मुस्कुरा जाते हैं कि Vajpayee, अरे Vajpayee, अटल जी जिंदा दिल थे, मजाकिया थे, खाने के शौकीन थे।
अटल जी
तो Vajpayee के बारे में सभी जैसे पिघल जाते हैं, नरम हो जाते हैं। मैंने करण सिंह जी से बात की जो 1999 में Vajpayee के लखनऊ उनके खिलाफ लड़े थे, और करण सिंह ने मुझे बताया कि इतनी मधुर ये प्रतियोगिता थी उनके बीच में, इतना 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 तहजीब, इतना मीठापन, इतना प्यार, इतना स्नेह, और ऐसा मुश्किल है पाना कि कोई विपक्ष का नेता एक राइवल पॉलिटिशियन के लिए ऐसे मधुर शब्द में बोले।
लखनऊ में उनके खिलाफ चुनाव लड़े थे, डॉक्टर कर्ण सिंह जी।
तो मैं समझती हूँ कि Vajpayee के लिए सभी लोग, अब उनको अजात शत्रु कहते थे कि उनका कोई शत्रु नहीं है, और Vajpayee के लिए सभी लोग के अंदर एक कुछ ना कुछ एक अच्छी बात है, वो एक अच्छी मेमोरी है। तो इसीलिए हमने मोस्ट लव्ड लिखा, क्योंकि देखिए इंदिरा गांधी को लोग बहुत वर्शिप करते थे, बहुत मतलब पूजते थे, पर इंदिरा गांधी के बारे में बहुत लोग ऐसे भी हैं जो इंदिरा गांधी को हेट करते हैं। नेहरू को भी लोग मतलब बहुत वो करते हैं, पर आजकल के ज़माने में तो नेहरू को भी लोग बहुत हेट करते हैं। पर Vajpayee को बहुत कम लोग हैं जो Vajpayee को हेट करते हैं या Vajpayee के बारे में कठोर शब्द से इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए हमने ये रखा कि most loved because most universally loved.
Okay Sagarika, आपका क्राइटेरिया क्या है, कैसे आप डिसाइड करती हैं? जैसे आपका जगरनॉट से कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि आपको 3 प्रधानमंत्रियों पर लिखना है, तो लोग जो उपलब्ध हैं, सामग्री जो उपलब्ध है उसके हिसाब से, क्योंकि एक सवाल व्यूअर्स के मन में, रीडर्स के मन में ये आएगा कि why one more biography and how is this biography different?
ये बायोग्राफी डिफरेंट है इस तौर पर कि मैंने कोशिश की है कि Vajpayee जी के पर्सनल लाइफ और पॉलिटिकल लाइफ के बीच में हम एक कॉम्बिनेशन में रखूं, और फिर मैं ये भी दिखाने की कोशिश करूं कि Vajpayee किस तरह से आज के जो राजनीति है, आज के जो प्रधानमंत्री हैं, Vajpayee was the first BJP prime minister, so how is he different from the present BJP prime minister? देखिए सौरभ, अगर हम Vajpayee को देखें तो Vajpayee सांसद थे नहीं 10 साल से नहीं, 20 साल से नहीं, 30 साल से नहीं, 40 साल से नहीं, 50 साल तक Vajpayee सांसद रहे, विपक्ष के सांसद रहे, विपक्ष में काम किए, उन दिनों से सांसद रहे विपक्ष में जब कांग्रेस का दबदबा था, कांग्रेस बहुत ही डोमिनेंट थी, डोमिनेंट पार्टी थी, और अकेला Vajpayee संसद में बोलते थे और उन बहुत अच्छा वक्ता थे, बहुत गर्मा गर्म भाषण दे सकते थे और भाषण के बल में, ऑरेटरी के बल में, उनके जो भाषा, जो स्पीचेस थे उसके बल पे Vajpayee ने पार्टी बनाई, जनसंघ बनाई, फिर उसके बाद बीजेपी बनी। Vajpayee के पास कभी सरकारी यंत्र नहीं थे कि state power, he never had access to state power. राजनीति जो स्टेट पावर की राजनीति है, जो सरकारी यंत्र के साथ जो राजनीति हो रही है आजकल सभी पार्टियां खेलती है, Vajpayee के पास ऐसे यंत्र नहीं थे क्योंकि Vajpayee विपक्ष में थे। All his life he was an opposition politician. प्रधानमंत्री बने right at the end when he was 75 years old, 73 years old. तो विपक्ष में रहते हुए किस तरह से एक सांसद, एक पार्लियामेंट्री पॉलिटिशियन जब प्रधानमंत्री बनता है तो किस तरह का प्रधानमंत्री बनता है? Belief in consensus, belief in argument, तर्क वितर्क, वाद विवाद संवाद, बिलीफ इन रिकन्सिलिएशन। Vajpayee के बहुत गहरे दोस्त थे वाम के नेता हिरेंद्रनाथ मुखर्जी, भूपेश गुप्ता, नाथ बाबू पाई जो सोशलिस्ट नेता थे। और आपको अच्छा लगेगा सौरभ कि जब मैं ये बुक को रिसर्च कर रही थी तो मैं उन दिनों का भाषण मैंने बहुत पढ़ा कि पार्लियामेंट्री जो स्पीचेस थे उन दिनों के, क्या स्पीचेस थे सौरभ, क्या स्पीचेस थे, इतना फनी, इतना विटी, इतना सौरभ उनके अंदर कितना ज्ञान। तो जिस तरह से पार्लियामेंट्री स्पीचेस आजकल हमें सुनने को नहीं मिलता है और जिस तरह से तर्क वितर्क होता था उस तरह वो भी हमें सुनने को नहीं मिलता है। तो मेरी कोशिश ये थी ये दिखाने के लिए, ये दिखाना कि आज की एक बीजेपी डिस्पेंसेशन है, पर एक पहले भी एक बीजेपी प्राइम मिनिस्टर थे Atal Bihari Vajpayee, और वो जो आज का डिस्पेंसेशन है उससे काफ़ी विपरीत थे, उससे अलग थे। और इसी को I think that's a good contrast that before this BJP Prime Minister, there was another BJP Prime Minister. Why don't we remember him also?
Okay, so BJP in its defense can say that they remember Atal Bihari Vajpayee profusely.
कहाँ है Atal Bihari Vajpayee Saurabh? आप देखिए आज आज़ादी के अमृत महोत्सव के जो झांके हैं, कहाँ है Vajpayee, कहाँ है? एक अटल सड़क बीमा योजना बना दिया, या एक अटल Vajpayee का कुछ और किसी भारत रत्न दे दिया, सुशासन दिवस मनाते हैं, पर that was not Vajpayee.
सुशासन दिवस मनाते हैं, गुड गवर्नेंस डे। अच्छा, आप एक चीज बताइए,
तो Vajpayee को कहाँ आज का जो सरकार है, आज की जो सरकार है, आज की जो बीजेपी है, वो कहाँ Vajpayee को याद करते हैं, कहाँ आडवाणी को? अगर Vajpayee आज होते तो Vajpayee मार्गदर्शक मंडल में होते।
आपने किताब में बहुत कॉन्शियसली दो टर्म्स हैं जो आमने सामने रखे हैं, वाजपेयीज्म वर्सेस मोदीज्म, मोदित्व।
मोदित्वा।
कई लोग कहेंगे कि ये एक दूसरे के अपोजिट नहीं है, ये तो कंटिन्यूटी में है। और जो बार बार कंसेंसस की बात होती है तो वो एक पॉलिटिकल कंपल्शन भी था ना Vajpayee के लिए, क्योंकि उनके लोकसभा में 182 सांसद थे। जब आपको सबको साथ लेके चलना है तो
पॉलिटिकल कंपल्शन था, पर हाँ ये सवाल मुझे बहुत लोग करते हैं कि अगर Vajpayee के पास 300 सीट होते तो क्या Vajpayee जी भी इस तरह के, जिस तरह आज की राजनीति है, इस तरह के राजनेता होते? मैं नहीं समझती हूँ ये है Saurabh, क्योंकि Vajpayee संसद में लोकेटेड थे। His life was parliament, he was always in parliament. तो संसद में पले, संसद में बड़े हुए और he was completely within the parliamentary system. तो ये कहना कि Vajpayee, देखिए 1999 में Vajpayee की सरकार एक वोट से गिरी, एक वोट से गिरी। क्या हम इसको कल्पना भी कर सकते हैं कि कोई भी सरकार इस आज के माहौल में एक वोट से गिर जाएगी, वो भी संसद में? वो वोट तो करोड़ों रुपए से खरीदे लिए जाएंगे. So I don't think that it fell by one vote. Vajpayee के जो इर्द गिर्द के जो करीबी लोग थे, जैसे ब्रजेश मिश्रा, जसवंत, ब्रजेश मिश्रा RSS के नहीं थे, जसवंत सिंह RSS के नहीं थे, Appa Ghatate जो RSS परिवार में थे, जो Vajpayee के सबसे अच्छे दोस्त RSS परिवार में थे, पर काफ़ी मॉडरेट थे, he was a modern minded person. तो Vajpayee मैं समझती हूँ जिस तरह से नेहरू को पूजते थे, जिस तरह से जवाहरलाल नेहरू को मानते थे कि जवाहरलाल नेहरू मेरा इंस्पिरेशन है, जिस तरह से इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के बारे में Vajpayee लिखते थे या बात करते थे, तो मैं नहीं समझती हूँ कि Vajpayee कभी विपक्ष के नेता को कभी गैंग के हिसाब से पुकारते कि आप खान मार्केट गैंग हो या आप टुकड़े टुकड़े गैंग हो या आप कोई एंटी नेशनल हो। ये तो असंभव था Vajpayee के लिए। Vajpayee खुद ही विपक्ष के नेता थे, तो वो कैसे विपक्ष को ऐसे करके ऐसे नाम से पुकारते। तो उन दिनों काफ़ी अंतर था Vajpayee और I think there are fundamental differences between Vajpayeeism and Moditva. देखिए, ये बात भी हमें जानना होगा कि जब Vajpayee प्रधानमंत्री थे तो स्वदेशी जागरण मंच, विश्व हिंदू परिषद, भारतीय मजदूर संघ Vajpayee के ऊपर लगातार आक्रमण करते थे, लगातार हमला करते थे।
आपने दत्तोपंत ठेंगड़ी की उस रैली का जिक्र किया है जिसमें वो हाँ डिस्कार्ड कर रहे हैं।
जिस तरह से दत्तोपंत ठेंगड़ी ने खुलेआम में ओपन रैली में यशवंत सिन्हा को कहा ये अपराधी हैं, और जिस तरह से ऑर्गेनाइजर ने एडिटोरियल लिखा कि Vajpayee की सरकार को हिस्ट्री के डस्टबिन में वो कर देना चाहिए। तो आजकल मैं you know the contrast is so clear. आजकल आप देखिए कि कहाँ है ये भारतीय मजदूर संघ या ये कहाँ है, क्यों नहीं वो भी हमला कर, वो क्यों नहीं हमला कर रहे हैं इस सरकार के ऊपर? वो इसलिए नहीं हमला कर रहे हैं क्योंकि मैं समझती हूँ कि वो काफ़ी इस सरकार में घुसे हुए थे, पर घुसे हुए हैं। पर Vajpayee के ज़माने में जो कट्टरपंथी थे, जो RSS के जो लोग थे, उनको Vajpayee ने दूर रखा, Vajpayee ने अलग रखा और वो लगातार Vajpayee के ऊपर आक्रमण करते रहे।
इसको आपने काफ़ी बुक में भी डिटेल में लिखा है कि नमित जी
और एक बात इंटरेस्टिंग है सौरभ कि Vajpayee ने कहा कैंपेन ट्रेल में, जब 2004 का कैंपेन चल रहा था, तो कैंपेन ट्रेल में Vajpayee ने कहा कि अगर हमें कोई हरा सकता है तो अपने लोग ही हरा सकते हैं।
हमारे अपने लोग हरा सकते।
तो उनके मन में ये था कि मैंने ऐसे इनका विरोध किया है, संघ परिवार का विरोध किया है, तो शायद वो इलेक्शन को सैबोटाज करेंगे, शायद मुझे हरा देंगे। ये उनके मन में एक ये शक था। ये बात मुझे Appa Ghatate ने बताई।
आपने, हाँ, तो प्रधानमंत्री आवास के बारे में और जो बिल्कुल लास्ट चैप्टर है उनका पर्सनल उसके बारे में, तो उसमें भी आपने लिखा है कि उनकी जो दत्तक पुत्री है नमिता और उनके पति रंजन, ये सब तो निक्कर वालों से, खाकी वालों से, इन सब से बड़ी दूरी बरतते थे, आर्म्स लेंथ, ऐसे आपने लिखा है कि नमिता ने किसी को बोला कि मैं RSS वालों को आर्म्स लेंथ पे रखती हूँ, ऐसे इशारा करके।
नमिता ने इनकार कर दिया, मैंने मुझे बात कर, ये she completely refuse to talk to me. पर एक चीज़ ज़रूर कहा कि मैंने कहा कि मैं क्या लिखूं Vajpayee के बारे में, मैं क्या लिखूं, एक तो कुछ तो बोल दीजिए। एंड नमिता सर उनको ऐसे रखा, ऐसे रखा इशारा करते हुए, मतलब कि संघ परिवार को he kept them like this, ऐसे करके इशारा किया। तो वो भी so that was what the only thing that Namita told me. ये सिर्फ ये सेंटेंस नमिता ने मुझे
पर उसी संघ परिवार के कार्यक्रम में यूएस में जाके वो ये कहते हैं कि मैं स्वयंसेवक हूँ और ये अधिकार मुझसे कोई नहीं छीन सकता।
कहते हैं कहते हैं कहते हैं कहते हैं कहते हैं कहते हैं। देखिए, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। 1966 में गोलवलकर, गुरु गोलवलकर ने Vajpayee को विस्तारक पद से हटा दिया और स्वयंसेवक बना दिया। जैसे RSS में पद होते हैं, स्वयंसेवक, विस्तारक और प्रचार, स्वयंसेवक बन जाते हैं, पर उसके बाद आप विस्तारक बनते हो और प्रचारक बनते हो, विस्तारक हो, तो Vajpayee विस्तारक थे।
स्वयंसेवक नहीं बनाते हो तो आप ऑटोमेटिकली, हाँ, अगर आप शाखा जाते हो तो आप स्वयंसेवक हो जी, प्रचारक और ये सब चीजें, हाँ जी।
तो ये विस्तारक प्रचारक जो पद है, इससे गोलवलकर ने Vajpayee को हटा दिया और सिर्फ वो स्वयंसेवक रह गए। और मेरी जो रिसर्च है उससे मुझे ये एक जानने को मिला कि इसलिए हटा दिया कि उस समय Vajpayee और राजकुमारी कौल एक दूसरे के बहुत करीब थे। Vajpayee राजकुमारी कौल के घर जाते थे। Vajpayee की जो पर्सनल लाइफ थी वो बड़ा रंगीन और it was a very colourful personal life. जैसे बलराज मधोक ने अपना ऑटोबायोग्राफी में लिखा है कि Vajpayee लाइफ एंजॉय करते थे। You know they used to talk like that about Vajpayee. तो इस शायद Vajpayee का ये जो इमेज प्रॉब्लम था विद इन the संघ परिवार, शायद इसलिए Vajpayee को स्वयंसेवक पद से हटा दिया गया बाय गुरु गोलवलकर, तो जब विस्तारक पद से। तो जब Vajpayee बोले कि मैं तो स्वयंसेवक हूँ और मैं स्वयंसेवक रहूँगा, उसमें एक सार्कास्टिक टोन भी है कि मैं तो स्वयंसेवक ही हूँ और मैं स्वयंसेवक रहूँगा। और एक ये भी है, एक ये एंगल है। और दूसरा एंगल है Saurabh कि हमें ये देखना होगा कि Vajpayee ने अपने नाते RSS के साथ कभी नहीं तोड़े। उन्होंने रिपीटेडली कहा कि मैं good man in a bad party नहीं हूँ। जैसे खुशवंत सिंह ने Vajpayee को बोला कि आप good man in a bad party, क्या I am not a good man in a bad party, मैं आप कैसे कह सकते हैं कि फल अच्छा है पेड़ खराब है।
Rajat Sharma के programme में ये सवाल पूछा गया था कि फल अच्छा है लेकिन पेड़ खराब है,
तो RSS से he never broke his relations with the RSS. He was always a believer. Vajpayee was a Hindu nationalist and a believer in the RSS. He believed in, और वो ये एक फैक्ट है कि वो RSS को बहुत ही महत्व देते थे and he appreciated the people in the RSS. पर जो हिंदू राष्ट्रवादी वाले विचार हैं, जो लोग हिंदू राष्ट्रवादी विचार को रखते हैं, इनमें से सारे तो कट्टरपंथी नहीं है ना। जैसे वाम में कोई लोग कट्टर हैं, कोई लोग मॉडरेट है, लिबरल में कोई कट्टर हैं, कोई सेंट्रिस्ट हैं। तो Hindu nationalism also has its extremes, has its moderates, has its centrist. Vajpayee was a moderate Hindu nationalist. तो इन that sense मैं समझती हूँ कि हाँ जी हाँ ज़रूर, Vajpayee ने कभी नाते नहीं तोड़े RSS के साथ। Vajpayee ने रिपीटेडली कहा कि मैं स्वयंसेवक हूँ। पर यह भी सच है कि Vajpayee लगातार पाकिस्तान के साथ अमन की कोशिश की, कश्मीर में जाके इंसानियत की बात की, लगातार मुस्लिम कम्युनिटी के साथ आउटरीच की। Vajpayee you know he played the politics of consensus. तो दोनों बात सच हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि एक जो you know you're boxed in, ये एक साइलो में बंद है और उसी बॉक्स में उसे देखना पड़ेगा। ये हमारा सार्वजनिक जीवन में एक प्रॉब्लम है आजकल। हम बटे हुए हैं, हम एक साइलोज में हैं, दोस्त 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 से बिछड़ रहे हैं, परिवार के लोग एक दूसरे से बिछड़ रहे हैं। हमारे बीच में एक खाई बन चुकी है, you know this you are either in this camp, अगर हम ये कैंप में हैं और वो कैंप में हैं, या इन this silo और that silo. पर Vajpayee का ज़माने में ऐसा नहीं था। Vajpayee अपने विचारधारा रखते थे, पर Vajpayee दूसरों के साथ भी, ऑपोजिट विचारधारा के साथ भी फ्रेंडशिप, दोस्ती बना सकते थे।
तो वो आपको देख के खतरा क्यों बोलते थे?
<laughs> पता नहीं। मैं होली के लिए Vajpayee के घर जाती थी, होली मिलन को कवर करने के लिए। तो एक बार होली मिलन में बहुत जोश से होली मना रहे थे Vajpayee, और यशवंत सिन्हा थे वो, जहाँ वो ढोल लेकर आके मंजीरा के साथ कर रहे थे, और शीला घटाटे आई मिठाई लेकर के, और सब वहाँ होली मना रहे थे।
ढोलक मंजीरा सब चल रहे थे।
और Vajpayee को घसीट घसीट के यशवंत सिन्हा डांसिंग के लिए ले गए। तो और Vajpayee के बहुत उनके नीज़ बहुत ख़राब थे, उनके घुटने में बहुत दर्द थी। तो Vajpayee ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं कर सकता हूँ, और वापस आए। फिर सबको बोला, सब बहुत सारे जर्नलिस्ट थे, सब बताया कि भाई अब तो ऑपरेशन करना ही पड़ेगा। तो मैं आई वहाँ, उस समय मैं वहाँ बैठी थी, तो मैं आगे बढ़ी उनसे बात करने के लिए, तो मुझे देखकर Vajpayee ने कहा अरे खतरा।
Because you are working for Outlook
I was in Outlook magazine, और आउटलुक मैगजीन हम ज़ोरदार Vajpayee की आलोचना करते थे। दिन every week we used to come up with some story hitting Vajpayee. देखिए ये भी एक फ़र्क है उन दिनों और आज के बीच में। आज जिस तरह से Vajpayee के ज़माने में हम लगातार सरकार की आलोचना करते थे और सरकार को प्रश्न पूछते थे, Vajpayee को प्रश्न पूछते थे, ऐसा कभी हो सकता है आजकल Saurabh की कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस में जैसे Vajpayee के साथ हुआ, एक जर्नलिस्ट खड़े होकर के पूछे कि Vajpayee जी टिबेट के बारे में नहीं बोल, टिबेट छोड़ दीजिए, 1978, forget Tibet, forget Pakistan, ये मिसेस कौल कौन है?
1978, हाँ 78 79 foreign minister थे।
और Vajpayee ने कहा ये कश्मीर जैसा मामला है। <laughs> तो ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता आजकल। तो I think
ये बताइए कि आप इन सारे जवाबों में बार बार एक व्यक्ति का जिक्र आ रहा है, Appa Ghatate का, और आपने सबसे आखिरी में सारे चैप्टर्स के बाद जो एक्नॉलेजमेंट लिखा है उसमें भी उनको बहुत शुक्रिया किया। हम लोग ऐसा जानते हैं कि वो वकील थे और Vajpayee जी के बहुत अच्छे दोस्त थे, तो किस तरह से हेल्प की उन्होंने आपकी?
बहुत अच्छे दोस्त थे। Appa Ghatate ने मुझे बहुत हेल्प किया। He was my source for the book. Without Appa Ghatate I would not be able to write this book. Appa Ghatate Vajpayee के बहुत करीब मित्र थे, वो बहुत ही <laughs> because I knew him.
How did you manage to convince him?
Actually, I wrote a cover, मैंने एक कवर स्टोरी लिखी थी Vajpayee के ऊपर in 1998, 13 month government, titled the Swadeshi Nehru. उस समय मैंने Vajpayee से बहुत मिली और मैंने Vajpayee का लंबा इंटरव्यू किया और फिर मैं घटाटे से मिली, और उस समय की बात है जब Vajpayee कहते थे मुझे देख कर कि खतरा है खतरा है। तो Appa Ghatate के साथ मेरा मेरे संबंध बने रहे और मैं I was in touch with him. Appa was a wonderful man, he was a really nice person. He used to smoke, he used to have his wine, and he was a great friend of Vajpayee. बहुत अच्छे दोस्त थे। और अप्पा ने शायद मुझे लगा, और उस समय अप्पा बीमार थे और he was very seriously ill, और अप्पा एज you know गुजर गए इन जनवरी 2021। तो शायद जब मैं उनसे बात कर रही थी, वो लॉकडाउन के टाइम पे मैं जाती थी उनके घर और हम एक दूसरे से we used to sit there और चाय वाय पीते थे और he used to talk to me at length, मतलब I think at least 5 hours a day for 2 months. Appa would talk and talk and talk. और मुझे लगा जब वो गुजर गए कि शायद अप्पा को ऐसा लगा कि ये सब बातें जो हैं इसको मैं इन्हीं को इस लड़की को बता दूं, क्योंकि शायद मेरा समय ख़त्म होने वाला है, या मैं I think maybe he felt कि he was going, और इसीलिए शायद उन्होंने इतना खुल के मेरे से बात की और इतना मतलब विस्तार से मेरे साथ he explained things.
और अपनी दो अनपब्लिश्ड Manuscript भी दे दी।
और दो unpublished manuscripts he gave me, Atal ji, एक है Atal ji as a man and Atal ji's wit and humour. तो उसमें दो पन्ने हैं, दो पेजेस हैं जिसमें Appa has written confidential. So I was dying to put that in. I wanted to put that in, but it's confidential, so मैं उसको नहीं लिख पाई। पर उसमें जो है, if it is ever published, it will be explosive. <laughs> Advani के बारे में।
I found
<laughs>
the chapterization also very interesting. The rise of the saffron Nehru.
जी, Vajpayee Nehru से तो बिल्कुल मुग्ध थे। मतलब Vajpayee जब नेहरू के, अब अगर Vajpayee की ऑटोबायोग्राफी पढ़ेंगे, उनके जो संसद के एक है, एक मेमोर है, नहीं स्पीचेस हैं, पर स्पीचेस, एक स्पीचेस के कलेक्शन में फर्स्ट में एक
Vajpayee autobiography, हाँ, स्पीचेस, हाँ, भूमिका है।
60 पेज ऐसे है, निबंध है जो अपनी ज़िंदगी के बारे में है। It's like a memoir, it's like a short autobiography. उसको अगर आप पढ़ेंगे, उसमें नेहरू के बारे में इतनी प्रशंसा है, इतना प्यार है, इतनी स्नेह है कि लगता है कि Vajpayee is Nehru's biggest fan. मतलब कि पंडित जी ने ये किया, पंडित जी ने किस तरह से पंडित जी ने मथाई को सैक किया, किस तरह से पंडित जी इंदिरा से बहुत बड़े डेमोक्रेट थे, किस तरह से पंडित जी you know how he spoke in parliament, parliament got greater dignity because of him. तो एकदम he seems like Nehru's fan boy, he seems like Nehru.
A fan boy.
और फॉरेन सेक्रेटरी MK Rasgotra ने मुझे बताया कि वो जब फर्स्ट सेक्रेटरी थे न्यूयॉर्क में, तो नेहरू के यहाँ नेहरू के ऑफिस से उनको मैसेज आया कि एक नौजवान सांसद न्यूयॉर्क में आने वाला है, उसका नाम है Atal Bihari Vajpayee. मैं उसका भविष्य काफ़ी उज्जवल समझता हूँ, मैं समझता हूँ कि बहुत दूर जाएगा, इसको आप बड़े बड़े जो लोग हैं न्यूयॉर्क में इससे आप इंट्रोड्यूस कर दीजिए कीजिए।
सारे जो न्यूयॉर्क के, you know all the leading lights of New York, जो आर्ट के लोग हैं, literature, music, politics, you must introduce Atal Bihari Vajpayee to all of them because I see a big future in him. Nehru ने रसगोत्रा को कहा। और जब Vajpayee पहुंचे न्यूयॉर्क में तो रसगोत्रा एक डिनर रखा जहां Vajpayee आए, और उस डिनर में एक ऑफिसर ने कहा कि ये देखिए Vajpayee जी, ये नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी बहुत ख़राब है जो नेहरू जी कर रहे हैं, इसको नहीं करना चाहिए, ये गुट निरपेक्षता, ये बहुत ही it's a very weak policy. और Vajpayee एकदम नाराज़ हो गए उसी समय और कहा, ऐसे पंडित जी के बारे में आप कभी नहीं कहिएगा, आपको समझ में नहीं है, आप समझते नहीं है कि पंडित जी क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, फाउंडेशन लगा रहे हैं। India had no foreign policy, we had nothing, we were a starving poor nation. और पंडित जी ने जो फाउंडेशन लगाया उसी के ऊपर हम बड़े हो रहे हैं। तो इस तरह से ही mounted a huge defence of Pandit ji. और रसगोत्रा ने मुझे कहा कि ऐसा सब चौकाचौंध हो गया कि Vajpayee तो बहुत ही शांत और प्लासिड टाइप के व्यक्ति थे, तो अचानक मतलब इतना भड़क गए और सॉर्ट ऑफ चिल्लाने लगे कि ऐसे कभी नहीं बोलिएगा पंडित जी के बारे में। <laughs> So I thought that was very telling and that
And then that famous incident जब वो पीएम के तौर पे मूव करते हैं नीचे, इसके यहाँ एक फोटो होती थी नेहरू जी की, हाँ क्यों हटा दी,
yes कि फोटो को वापस ले आइए, फोटो को वापस ले आइए। और डीपी त्रिपाठी जो थे, I think you know DPT और Vajpayee एक ही अस्पताल, एम्स अस्पताल में एक समय वो जब इमरजेंसी के टाइम में वो they were in neighbouring rooms, और डीपीटी ने मुझे बताया कि Vajpayee नेहरू के बारे में बहुत बात करते थे, बहुत जिक्र करते थे नेहरू के, कि आज के जो कि देखो ये कैसी है इंदिरा गांधी, इतना she such a dictator, इतना कठोर है, हाँ she can't even hold a candle to her father.
इमरजेंसी के दौरान।
और नेहरू के बारे में बहुत बात करते थे। तो Nehru I think was Vajpayee's life long inspiration. और नेहरू भी Vajpayee को बहुत, मतलब he was impressed by Vajpayee. जैसे मैंने कहा कि रसगोत्रा से नेहरू ने अपने अपने वर्ड्स में कहा कि ये नौजवान बहुत दूर जाएगा।
मैं चैप्टराइजेशन की बात कर रहा था पिछले सवाल में। एक आप if you read Vajpayee साहब बायोग्राफी तो एक यूजुअल क्रोनोलॉजी होती है कि everybody starts with Bateshwar, then उनके फादर कृष्णा, वो वहाँ विक्टोरिया स्कूल वगैरह, वो पूरा चलता है system. But you started with 2004
I started with 2004.
and then Pramod Mahajan and his confidence that he'll create history by taking oath as Prime Minister for the fourth time, क्योंकि नेहरू जी ने भी 3 बार ली, 52, 57 और 62 में।
Fourth time after an election.
हाँ 2004 में अगर ऐसा होता, रिकॉर्ड ब्रेक होता।
हाँ 2004 अगर ऐसे होता, हाँ।
एक आपने बड़ा दिलचस्प एनेक्डोट बताया मुझे, बड़ा मैंने कई जगह किताब पढ़ के सुनाया भी लोगों को वो, कि pramod mahajan को Vajpayee जी जयपुर से चुनाव लड़वाना चाहते हैं और भैरव सिंह शेखावत मना करते हैं।
हाँ,
What was that please?
तो बात ये थी कि pramod mahajan Vajpayee के बहुत करीब थे। He was his political adviser, he used to call him Babji.
Used to call him Babji,
And Vajpayee Pramod Mahajan को बहुत मानते थे, उनकी राय बहुत मानते थे। He was very respectful of Pramod Mahajan's views. Pramod Mahajan की जो पॉलिटिकल जानकारी थी, इससे Vajpayee बहुत इम्प्रेस थे। तो ऐसा हुआ कि Vajpayee चाहते थे, Vajpayee भैरव सिंह शेखावत भी Vajpayee के बहुत अच्छे दोस्त थे, भैरव पुराने मित्र थे।
पुराने मित्र।
तो Vajpayee चाहते थे कि pramod mahajan जयपुर से चुनाव लड़े, तो इसका विरोध भैरव सिंह शेखावत ने किया और शेखावत जी ने Vajpayee को रिपोर्टेडली कहा, ये स्टोरी भी Ghatate ने मुझे बताया कि अगर pramod mahajan जयपुर में आएंगे तो हमारे जो कार्यकर्ता हैं, जो आलू पूरी खा कर के काम करता है, अगर pramod mahajan एक बार यहाँ आ गया तो फिर मुझे तो इनको कार और एसी और क्रेडिट कार्ड देना पड़ेगा। तो this was the image of Pramod Mahajan कि वो he was a very,
You must have met him
I met him, I knew him very well, I knew him very well. और वो बहुत इस तरह के इमेज, मतलब वो I think he liked that kind of image, smart shirt, pants, always with 3-4 phones, belts, black top, black t-shirt. He was not like a Swayam Sevak, like not a typical RSS Swayam Sevak. But Vajpayee उनको बहुत रिस्पेक्ट करते थे। और Vajpayee ये जब 2002 में जब जैसे मैं लिखती हूँ, जब गुजरात मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को हटाने का सवाल आया गोवा में, तो Vajpayee जब pramod mahajan ने कहा कि ये ठीक नहीं होगा, इसके जब प्रमोद जी वापस ले, pramod mahajan सेकंड किया, और फिर जो शांता कुमार थे, शांता कुमार ने मोदी को विरोध किया और उनको अपोलोजाइज करने के लिए कहा।
Goa में। अरुण जेटली ने रेजोल्यूशन पेश किया कि नरेंद्र मोदी इस्तीफे के प्रस्ताव को वापस लें और pramod mahajan ने उसे सेकंड किया। जी जी, उनको अपोलोजाइज करने के लिए कहा गया।
तो जब pramod mahajan ने, और ये भी Ghatate ने मुझे बताया कि जब pramod mahajan ने इसका विरोध किया कि मोदी को इस्तीफा नहीं देना चाहिए और मोदी को हटाना नहीं चाहिए, फिर Vajpayee मान गए, because he placed a lot of importance on Pramod Mahajan. और Vajpayee के लिए एक बिट्रेयल भी था कि pramod mahajan, क्योंकि Vajpayee मोदी जी को हटाना चाहते थे
Must have been a very temporary sense of betrayal, क्योंकि 2005 में तो he says ना कि राम और लक्ष्मण की तरह आडवाणी और pramod mahajan के नेतृत्व में भाजपा आगे बढ़े और जो बाकी जो दावेदार थे उन सबके चेहरे उतर जाते हैं सुन के।
और हाँ, भाजपा आगे बढ़ेगी। Yes, but that was after the loss of 2004.
देखिए 2004, मैंने इसलिए 2004 से शुरू किया क्योंकि 2004 was a shock to everybody.
Every pollster got it wrong,
Every pollster got it wrong, सब गलत साबित हुए। और Ghatate Vajpayee के साथ ब्रेकफास्ट टेबल पे थे उस समय, ये मुझे लिखने को नहीं बोला उन्होंने, इसलिए मैं लिखी नहीं। पर Vajpayee उस समय, Ghatate उस समय Vajpayee के साथ ब्रेकफास्ट कर रहे थे जब वो सुबह सुबह टीवी देख रहे थे और रिजल्ट्स आ रहे थे। और जब रिजल्ट आने लगे पहले पहले तो Vajpayee ने कहा भाई भाई और आदमी लाओ, और आदमी कहीं से लाओ, because it was like कि 2, 4, 5 सीटों से फॉल शॉर्ट हो जाएगा, तो किसी और को लाओ, आदमी लाओ, 2-3 आदमी लाओ। फिर जब as the morning went on, जब पूरे रिजल्ट्स आने लगे और ये क्लियर हो गया कि it's not a question of 2-3 आदमी को लाओ, it was a question of a huge defeat. फिर तो I mean Vajpayee, Ghatate told me he was shocked, एकदम सब वाइट हो गए पूरा। तो he completely did not expected. इसीलिए मैं कहती हूँ कि Vajpayee को he had a small sense of it, but in 2002 जब हम देखते हैं कि Vajpayee ने, बहुत लोग मुझे ये सवाल करते हैं कि Vajpayee ने इंसिस्ट क्यों किया, क्यों नहीं किया कि मोदी को हट जाना चाहिए, इस्तीफा देना चाहिए।
but he had a sense of it.
Vajpayee ने इसीलिए इंसिस्ट नहीं किया because Saurabh, ये भी हमें समझना होगा कि 2002 में तो Vajpayee इमेजिन नहीं कर सकते थे ना कि वो 2004 में हार जाएंगे। वो तो हम अब देख रहे हैं विथ हाइंडसाइट कि 2004 में हार गए, पर इन 2002 he could not. इसलिए क्रोनोलॉजी समझिए, <laughs> I mean the chronology is that कि 2002 में तो सवाल ही नहीं था कि कोई कांग्रेस कहाँ से आएगी, कांग्रेस के तो कोई कुछ there was no question of Congress coming anywhere.
वैसे भी मैं इसमें
I mean, obviously Vajpayee was going to win. He was the tall leader. वो सबसे बड़े नेता थे। सब BJP was on a roll. Economic growth was so high. तो वो कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि 2004 में हार जाएंगे. तो Vajpayee के दिमाग में, देखिए, बायोग्राफी लिखना एक एक्टिंग की तरह है कि हमें एक व्यक्ति के मन के अंदर प्रवेश करना पड़ता है और ये समझना पड़ता है कि ये इस व्यक्ति ने ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, इस व्यक्ति का मन में क्या था। तो मैं समझती हूँ कि 2002 में we can explain Vajpayee's behaviour अगर हम ये सोच के चलें कि Vajpayee शायद ये सोच रहे थे कि मैं 2004 में तो आ रहा हूँ, मैं तो वापस जीत के आ रहा हूँ और उस समय मेरा पोजीशन स्ट्रांग हो जाएगा और उस समय मैं मोदी के साथ डील कर सकता हूँ, कर सकूँगा। अब मुझे मेरा पोजीशन मजबूत हो जाने दो, मेरा ये जो पार्टी को जीतने दो, एक बार अगर पार्टी जीत गई और मैं वापस आ गया, मैं वापस प्रधानमंत्री बना, तो फिर मैं उस समय में मोदी के साथ डील कर सकता हूँ। ये भी तो सोच सकते थे ना, because he didn't know कि 2004 में कि मैं हार जाऊंगा,
That is one possibility. पर मुझे Sagarika ऐसा लगता है, स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स,
इस तरह से हार, बुरी तरह से हार जाऊंगा।
मेरा ऑब्जर्वेशन एंड ज़्यादातर से मैं, होता क्या है कि हर चुनाव के बाद ना हम we tend to find a defining moment कि हम कैसे इंटरप्रेट करें किसी भी मैंडेट को। मुझे लगता है कि when we से दिस ना कि 2004 and Vajpayee himself said it in Manali कि 2002 गुजरात की वजह से हाँ कि हारे, I disagree with it.
अशोक सिंघल को बोला जी न्यूज़।
BJP की हार की पटकथा उसी दिन रची जानी शुरू हो गई थी जिस दिन आपने यूपी में कल्याण सिंह को सैक किया, आप 57 से 29 पे आ गए, 2002 में आप यूपी हारे बुरी तरह।
नहीं, हाँ, नहीं, 2002 में, 2002 के बारे में आया, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
तो जिस यूपी में आप 80 में 10 सीटें ला रहे हो तो आप कैसे इस पावर में लौटोगे?
2002 बिल्कुल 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 सही, बिल्कुल सही है, and I think it's absolutely right. I don't think 2004 में they lost because of 2002। 2004 में इसलिए हारे क्योंकि दो बड़े अलायंसेस वर्क नहीं किया, जैसे डीएमके ने AIADMK in Tamil Nadu और Andhra Pradesh और इन आंध्र प्रदेश।
Such good friend with Karunanidhi, showering praise कि he is the living में सबसे बड़ा लीडर।
एंड आपने बिल्कुल सही कहा कि the most important result also of 2002 is कि UP, I mean 10 seats in UP, so the entire vote bank fractured. तो आप बिल्कुल बिल्कुल सही है आपकी बात कि 2002 के वजह से 2004 में नहीं हारे, पर मैं इस्तीफा के बारे में बात कर रही थी, मैं मोदी की इस्तीफा के बारे में बात कर रही थी और वो जो नेशनल एग्जीक्यूटिव गोवा में हो रहा था उसके बारे में बात कर रही थी। तो शायद मुझे लगा कि शायद Vajpayee उस समय अपनी बात नहीं रखी या इंसिस्ट नहीं किया,
पर 4 में तो Sagarika मतलब it was almost certain कि Advani will be given the mantle, I mean baton pass हो जाएगा।
because he thought, नहीं, ऑलमोस्ट सर्टन नहीं था, ऑलमोस्ट सर्टन नहीं था। देखिए, Vajpayee was the tall leader, he was the big man.
नहीं था,
और ये बात सही है कि उनकी सेहत खराब है और वो बहुत वीक थे और his health was bad, but automatically कि अगर ये क्या जीत के बाद क्या that Advani would come, that is not the case. देखिए, अगर
ये it wasn't a foregone conclusion.
Vajpayee जीतते 2004 में, that was an election fought entirely around Vajpayee, Vajpayeeism, pluralism, secularism, मतलब कश्मीर के साथ समझौता, पाकिस्तान के साथ समझौता, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ये सब को लेकर के ही वो चुनाव लड़ रहे थे। That was 2004 was Vajpayee, Vajpayee, Vajpayee. तो अगर बीजेपी 2004 में जीत के आती तो वो विजय तो Vajpayee का होता, वाजपेयीज्म का होता, और वो बहुत स्ट्रांग हो जाते उसके बाद। Vajpayee को हटाना उतना मुश्किल होता 2004 के बाद, if he had won a big victory.
है कि नहीं? If Vajpayeeism had won, because the entire campaign, पूरा का पूरा कैंपेन Vajpayee के नाम पर था, और अगर Vajpayee के नाम पर पूरा कैंपेन था और अगर वो जीत के आते तो फिर वो तो इलेक्शन के बाद बहुत ही स्ट्रांग हो जाते।
इसमें
तो आडवाणी का आना शायद आते एक दो साल के बाद, पर अगर Vajpayee बहुत बड़ी जीत हासिल करते और उसके बाद हैप्पीली आडवाणी को मैंटल दे देते, मैं नहीं समझती हूँ कि Vajpayee ऐसा करते।
एक ये जब भी Vajpayee साहब के बारे में लिखा जाता है तो अटल एंड आडवाणी, जैसे विनय सीतापति की जो कंबाइंड Biography उसका टाइटल भी है जुगलबंदी, तो इनके आपस के लगाव और फ्रिक्शन की बहुत बात होती है। और जब मैंने आपकी लिखी ये Biography पढ़ी तो इसमें कि कई बार वो तंजिया अंदाज में कहते भी थे कि साइंस से पूछो, रेफरिंग टू आडवाणी।
जो सिंधी में साई है is brother, Sai का मतलब ब्रदर होता है सिंधी में, और Vajpayee सिंधी थे तो आडवाणी सिंधी थे तो इसीलिए साई बोलते थे।
आडवाणी सिंह
उनका रिलेशनशिप बड़ा दिलचस्प था, बहुत ही it's a very complicated relationship. देखिए हर रिलेशनशिप में ऐसा ही है कि जैसे between parents and children और फ्रेंड्स, उसमें प्यार है, नफ़रत है, टेंशन है, बहुत सारी चीज़ें हैं उनके फ्रेंडशिप में, लंबे फ्रेंडशिप्स में ऐसे होते हैं, और उनके फ्रेंडशिप में भी ऐसे बहुत सारे लेयर्स हैं। पर ये मैं ज़रूर कहूँगी कि Vajpayee और आडवाणी के बीच में एक बहुत गहरा रिस्पेक्ट था, वो एक दूसरे को बहुत रिस्पेक्ट करते थे, और उनके बीच में टेंशन तभी से शुरू हुआ जब
गोविंदाचार्य पहुंचे RSS headquarter,
Advani star बनने लगे। जैसे पहले पहले Vajpayee स्टार थे, देखिए from 1957 onwards Vajpayee was the star, he was Jansangh big man, handsome, beautiful face, beautiful speaker, और सारे किनारे हो गए थे।
political face, और सारे जितने चैलेंजर्स थे बलराज मधोक तरीके वो किनारे हो गए थे।
दत्तोपंत ठेंगड़ी और सुंदर सिंह भंडारी भी कंप्लेन करते रहे कि हमें राज्यसभा में Vajpayee बोलने नहीं देते, वही बोलते हैं। Vajpayee loved the centre stage. Centre stage Vajpayee के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। Limelight and centre stage, both Indira Gandhi and Vajpayee, they both wanted centre stage.
और नानाजी देशमुख और सुब्रमण्यम स्वामी का कंप्लेन रहा कि हम मंत्री नहीं हो पाए।
और नानाजी देशमुख वो सब अलग हो गए, वो मार्जिनलाइज हो गए। और Vajpayee was the star, he was the main man, he was the hero of the BJP. पर जब 1984 के बाद जब बीजेपी बहुत बुरी तरह से हारी, जब बीजेपी को 2 सीट मिली और Vajpayee खुद हार गए और बीजेपी वाइप आउट हो गई उस इलेक्शन में, तब Vajpayee के जो Vajpayee star started to come down, Vajpayee किनारे में होने लगे, हाशिए में हो गए और आडवाणी आ गए as the president of the BJP in 1986. And after 1984, Vajpayee never again became president of the BJP. And Advani party अध्यक्ष बने और आडवाणी ने बीजेपी को बहुत बड़ी जीत तक की ओर ले गए through the Ram Janmabhoomi movement. उस समय आडवाणी हिंदू हृदय सम्राट बने, आडवाणी बीजेपी के मैस्कॉट बने और ये Vajpayee को बिल्कुल अच्छा नहीं, अच्छा ये बात अच्छी बिल्कुल अच्छी नहीं लगी कि आडवाणी अब स्टार है, मैं मार्जिन में हूँ। Because you know it was very difficult. He's a star and suddenly the backroom boy has become the star and he's on the sidelines.
And Atal wasn't at his favourite playground, Lok Sabha में नहीं थे, राज्यसभा में पहुंचे भी 86 में।
And Atal wasn't at his playground. मैं ना जब पहुंचे नहीं थे, 86 में नहीं थे।
तो
तो और 2003 में जब वेंकैया नायडू ने बोला पंचवटी के एक मीटिंग में कि हमारे दो पुरुष हैं, लॉ पुरुष और विकास पोल, हाँ, Vajpayee ने वो फिर उसको टोका, उसको स्नब्ड हिम और he said कि he is a law Purush and Vikas Purush.
नहीं, पंचवटी के पहले ये बोला था, पंचवटी में तो Vajpayee ने उनको स्नब्ड हिम।
Yes exactly, विकास पुरुष के साथ नहीं।
लौ पुरुष और विकास पुरुष के नेतृत्व में आगे बढ़ेंगे।
Then Vajpayee said कि अच्छा तो फिर then he went to give the speech in Panchavati and said आप आडवाणी के नेतृत्व में आप प्रस्थान, चुनाव की ओर प्रस्थान कीजिए।
हाँ, पंचवटी Advani ji के नेतृत्व में विजय की ओर प्रस्थान।
उनको अच्छा नहीं लगा ये लॉ पुरुष विकास पुरुष वाली बात।
अच्छा, इस किताब में आपने एक जगह जिक्र किया है कि 1991 के चुनाव में अटल चुनाव लड़ना चाहते थे, पर पार्टी ऐसा नहीं चाहती थी और उन्होंने जाके पर्चा भर दिया और फिर
जल्दी जाकर पर्चा भर के चले आए।
हाँ,
उस समय 1999 1991 में Vajpayee एक तो 1984 में बहुत बुरी तरह से पार्टी हार गई थी।
you are Rajya Sabha member,
1984 में Vajpayee खुद ही हार चुके थे from Gwalior in a shock defeat. Madhavrao Scindia को लास्ट मिनट में फील्ड किया गया और Vajpayee हार गए। और उसके बाद जब बीजेपी राम जन्मभूमि मूवमेंट की ओर चली और पालनपुर रेजोल्यूशन को अपनाया और राम बाबरी मस्जिद एक्टिविज्म में की ओर चली, तो उस समय Vajpayee ने प्रकट किया कि मैं इससे सहमत नहीं हूँ, ये नौटंकी है, रथ यात्रा नौटंकी है। Vajpayee was not in favor of withdrawing support from the VP Singh government. जब लालू प्रसाद यादव ने जब Vajpayee जी को, आडवाणी को अरेस्ट किया और बीजेपी ने जब सपोर्ट विदड्रॉ किया from the VP Singh government, Vajpayee इसके खिलाफ थे, Vajpayee नहीं चाहते कि उसमें Appa Ghatate को सुनाए, कहा कि अगर अब बंगाल से भी रथ यात्रा गई तो क्या हम सपोर्ट विदड्रॉ करेंगे।
समस्तीपुर में गिरफ्तार किया। हाँ, उसके पहले की मीटिंग में वो डिस्कशन हुआ था जिसमें उन्होंने Appa Ghatate को सुनने को कहा था।
तो Vajpayee सहमत नहीं थे कि सपोर्ट विदड्रॉ नहीं करना चाहिए, हमें एक नॉन कांग्रेस सरकार बना के रखना चाहिए। तो Vajpayee और बीजेपी के बीच में एक दूरी पैदा हो चुकी थी। Vajpayee अलग थे, Vajpayee मार्जिनलाइज हो चुके थे। जैसे नीना व्यास ने एक बार प्रेस conference में पूछा, Neena व्यास ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ने 1999-1 में पूछा कि Vajpayee जी क्या आप बिल्कुल मार्जिनल, जयपुर में क्या आप मार्जिनलाइज हैं, आप बिल्कुल मार्जिन में हैं?
That's a beautiful anecdote, yes. जयपुर में, हाँ।
तो Vajpayee ने ये जवाब दिया कि कभी कभी करेक्शन के लिए मार्जिन की ज़रूरत पड़ती है। तो Vajpayee मार्जिन में थे, वो कभी कभी जाते थे पार्टी ऑफिस पर। He was you know he was those were Vajpayee's very, it was a very low time for him. तो उस समय आडवाणी Vajpayee बीजेपी को आगे ले जा रहे थे। Team Advani was in place, Jaitley, Sushma, Venkaiah, Modi, Govindacharya पूरा, he was a full Advani man, he was calling the shots.
He was the one calling the shots. संगठन महासचिव।
और वो नहीं चाहते थे कि Vajpayee चुनाव लड़ें because वो समझते थे गोविंदाचार्य और Vajpayee के बीच में एक there was a tension always. Also there was a tension between Arun Jaitley and Vajpayee. This I did not know, ये मुझे पता नहीं था, ये मुझे मालूम नहीं था। अरुण जेटली, देखिए अरुण जेटली 1977 में जनसंघ ज्वाइन किया, राइट? उसके बाद from 1977 for the next 20 years Arun Jaitley को ना कहीं he was not allowed to contest और he didn't join Rajya Sabha. Arun Jaitley को कुछ नहीं मिला। और अरुण जेटली ने एक बहुत अच्छे, उनके जो एक बहुत अच्छे फ्रेंड है उनको बताया, जिन्होंने मुझे बताया कि अरुण जेटली को हर बार ये लगता था कि बीजेपी के अंदर एक ऐसा व्यक्ति है जो मुझे रोकने की कोशिश कर रहा है, जो मुझे पसंद नहीं करता है, ऐसा एक बहुत ऊंचा व्यक्ति है जो मुझे पसंद नहीं करता। तो इस फ्रेंड ने पूछा था कौन है, कौन आपको रोकने की कोशिश कर रहा है? तो जेटली ने कहा Vajpayee.
And why was that?
Vajpayee did not like Arun Jaitley because he was Advani's man, because he was firmly in the Advani camp.
क्यों?
और उस समय Vajpayee और आडवाणी के बीच में काफ़ी टेंशन्स थे। Vajpayee और आडवाणी के जो हाउस होल्ड्स थे, जो फैमिलीज थे, Pandara Park and
Pandara Park and Safdarjung Road, Raisina Road.
Safdarjung Road और Raisina road के बीच में टेंशन्स थे। तो ही Vajpayee शुरू से अरुण जेटली के साथ थोड़ा उनका बना नहीं, मैं राज्य मंत्री रहे, बाद में हो नहीं, देखिए बाद में तो सुलह हो गई, बाद में तो he was सबको एडजस्ट किया, पर पहले पहले they were not, he was not very much in favour of Arun Jaitley.
पर उन्होंने तो अरुण जेटली उनकी सरकार में राज्य मंत्री रहे, सबको एडजस्ट किया गया, सब कुछ हुआ। जब 95 में आडवाणी ने उनको डिक्लेयर कर दिया।
और तो गोविंदाचार्य उस समय 1991 में सहमत नहीं थे कि Vajpayee लखनऊ से लड़े, पर फिर Vajpayee जल्दी जल्दी जा कर के पर्चा भर के आए और he just went and filed his nomination papers.
अच्छा, और फिर वो टसल होती है नेता प्रतिपक्ष के लिए।
और जी, नेता प्रतिपक्ष के लिए जब RSS Advani को
Advani कहते हैं कि नहीं उनको ही बना दो।
appoints Advani as leader of the opposition और Vajpayee को नहीं। देखिए, Advani joined Lok Sabha only in 1999, 89, and only 2 years later he was made leader of the opposition.
89 89 नई दिल्ली से लड़े।
तो इससे Vajpayee को बहुत तकलीफ थी और बहुत he was very very upset. और ये उस समय उनका जो रिलेशन, उनकी रिलेशनशिप में ये बहुत एक तनाव पैदा हुआ और he was not happy at all. और बहुत सारे Vajpayee के उसमें है कि कभी आडवाणी का फ़ोन आया घर पे और Vajpayee ने कहा कि अच्छा देखो कोई राम अवतार का फ़ोन है। <laughs> राम अवतार का फ़ोन है, आडवाणी को राम अवतार बोलते थे
Because of his Ram Rath Yatra.
because Ram Ram Rath Yatra and all of that.
हाँ,
और Vajpayee अपने मित्रों को कहते थे कि ये नौटंकी है, ड्रामा है, मैं इसको पसंद नहीं करता हूँ, और रथ यात्रा पॉलिटिक्स।
that Rath Yatra politics.
और एक बार तो ये प्रस्ताव आया रथ यात्रा का, आडवाणी के रथ यात्रा के पहले प्रस्ताव आया कि Vajpayee भी एक रथ यात्रा करें यूपी से, Vijay Raje Scindia और आडवाणी और Vajpayee.
Vijay Raje Scindia, Sikandar Bakht, Advani और Vajpayee.
Vajpayee ने सारे इनकार कर दिए, जब या सारे इनकार कर दिए, Vajpayee ने इनकार कर दिया, माधवराव विजय राजे भी इनकार कर दिया।
Vajpayee को जम्मू से लेके आनी थी यात्रा। सिकंदर बख्त ने भी कर।
So they were all opposed to it. So Vajpayee की जर्नी जब आप देखेंगे Saurabh, तो ये कंक्लूजन एक इनएस्केपेबल कंक्लूजन है कि 1986 में Vajpayee की राजनीतिक जीवन खत्म हो गया। Because 1980 में देखिए, Vajpayee ने जब बीजेपी को स्थापित किया, Vajpayee was a founder of the BJP, right?
Founding president
Founding, one of the founders of the BJP. और मुंबई में एक ग्रैंड महाअधिवेशन हुआ जहां MC Chagla आए, और MC Chagla जो बहुत बड़े जूरिस्ट थे, उन्होंने जस्टिस छागला, उन्होंने Vajpayee को कहा कि ये तो मैं नहीं कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री बन सकते हैं या शायद बन सकते हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि ये प्रधानमंत्री बनेंगे, ये हमारे फ्यूचर प्रधानमंत्री हैं। इस तरह से उन्होंने Vajpayee जी को संबोधित किया।
और उसके बाद और उस समय की जो बीजेपी थी वो बीजेपी इस आइडेंटिटी पर आधारित थी ऑफ गांधीयन सोशलिज्म, गांधीवादी समाजवाद। This was the identity of the BJP, right? तो और Vajpayee इसके पैशनेटली बिलीव्ड इन गांधीवादी समाजवाद। उस समय के बहुत ऐसे उदाहरण मैंने दिया है जब Vajpayee स्टडी कैंप्स किए और कार्यकर्ता से मिले और लोग पार्टी को एनर्जाइज किया ऑन गांधीयन सोशलिज्म कि गांधीवादी समाजवाद क्या है। पर दुर्भाग्य की बात यह है Vajpayee के लिए कि ये गांधीवादी समाजवाद पालन करने वाली बीजेपी लगातार चुनाव हारती गई। 1980 में सारे असेंबली इलेक्शंस हारी BJP because Indira Gandhi was by then back. 1981 में भी इलेक्शंस हारी। 1983 में in Karnataka and Andhra Pradesh BJP हार गई। 1983 अक्टूबर में बहुत इंपॉर्टेंट चुनाव जम्मू एंड कश्मीर 1983 बीजेपी बहुत बुरी तरह से हार गई और जम्मू में 0 सीट्स मिले बीजेपी को। और दिलचस्प बात यह है कि उस समय जब Vajpayee गांधीवादी समाजवाद के बारे में के ओर ले जा रहे थे बीजेपी को, जब BJP was going on Gandhian socialism, Indira Gandhi was playing Hindu politics. Indira Gandhi in the 1980s was playing the politics of Hindu consolidation. तो इंदिरा गांधी जब 1983 जम्मू एंड कश्मीर जब कैंपेन करने गई तो Indira Gandhi was full on Farooq Abdullah separatist है, क्या आप आतंकवादी को वोट देंगे, क्या आप राष्ट्रवाद को पालन करेंगे। She was playing majoritarian Hindu nationalist politics and Vajpayee was playing Gandhian socialist politics. तो उस समय का थिंकिंग ये था आरएसएस में और संघ परिवार में कि हमारी जो विचारधारा है ये तो इंदिरा गांधी पालन कर रही है, Vajpayee तो इसको छोड़ रहा है, विचारधारा को छोड़ रहा है। तो in that election Vajpayee said कि जब when they got 0 seats in Jammu that ये हमारे अपने अपने आदमी ने किया है, हमें अपने अपने लोग ने हराया है। तो 1983 में हार गई बीजेपी। और 1984 the biggest defeat of all, जब इंदिरा गांधी का असैसिनेशन हो गया तो Vajpayee और बीजेपी बिल्कुल ख़त्म हो गई। और उस समय संघ परिवार ने ये तय किया भाई ये गांधीवादी सोशलिज्म और ये गांधीवादी समाजवाद और ये पता नहीं क्या Vajpayee centrist, ये सब छोड़ो, अब हमें विचारधारा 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 पे जाना होगा अगर हमें इलेक्शन जीतना है।
It's not working.
तो Vajpayee बिकेम कंप्लीटली मार्जिनलाइज। उस समय से मुझे ये लगा ये बुक लिखकर कि after 1986 it was all over for Vajpayee. राजनीतिक जीवन उनका खत्म हो गया, उनका राजनीतिक मतलब वो एक face बनकर रहे।
फिर कैसे हुआ रिवाइवल आपके हिसाब से? You have mentioned that 94 जिसमें उनकी मेरी 51 कविताएं और प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव आते हैं, सारे मिनिस्टर्स आते हैं, he was the centre of attraction.
फेस बनकर book लॉन्च, या सारे मिनिस्टर आते। एक बुक लॉन्च था of his own book launch, मेरी 51 किताबें कविताएं जो वो लॉन्च कर रहे थे, और लॉन्च करने के लिए उन्होंने चीफ गेस्ट के तौर पर नरसिम्हा राव को बुलाया।
मेरी 51 कविताएं, he was prime minister back at that time,
He was Prime Minister and many people asked him कि why are you calling Narasimha Rao, why not somebody from your own party? तो Vajpayee ने बहुत इनोसेंटली कहा कि नहीं, नरसिम्हा राव बहुत बड़े लेखक हैं और वो भी लिखते हैं, कवि हैं, इसीलिए मैंने बुलाया। It was very clear why he called Narasimha Rao. तो नरसिम्हा राव उस और it was just 2 years after the demolition of the Babri Masjid, और उस समय बीजेपी अछूत पार्टी बन चुकी थी और BJP was an untouchable party politically, it was completely marginalised, but it was Vajpayee who was the acceptable man in this so-called, in that very unacceptable party.
politically alive. हाँ,
तो at that book launch, जो सब लोग आए, जो बड़े बड़े VIPs आए और नेता आए और लेखक आए, वो सारे Vajpayee की ओर चले गए और Vajpayee की ओर गए और Vajpayee के को सराउंड किया और आडवाणी कोने में थे और किसी ने आडवाणी के साथ बात नहीं की और आडवाणी को इग्नोर कर दिया सबको। So that was a turning point for Vajpayee. देखिए, उस समय जो कोalition ईरा का पॉलिटिक्स था, that was the time of coalitions, और एक एक्सेप्टेबल फेस की ज़रूरत थी जिस फेस को देखकर जयललिता भी जुड़ेगी और चंद्रबाबू नायडू भी आएंगे, नवीन पटनायक भी आएंगे, करुणानिधि भी आ सकते हैं, आएंगे। वो आडवाणी के साथ नहीं जा सकते थे, बाबरी मस्जिद तोड़ने वाली पार्टी के पास नहीं जा सकते थे। वो अगर आ सकते थे एनडीए के पास, क्योंकि एनडीए को, बीजेपी को एलाइज की ज़रूरत थी, बीजेपी अकेले सत्ता नहीं हासिल कर सकती थी, तो अगर एलाइज की ज़रूरत है तो एक ऐसा चेहरा चाहिए जो इनको अट्रैक्ट कर सके, और फिर Vajpayee perform that role. But politically by 1986 his career was over.
इस किताब में कई बहुत आपको दिलचस्प प्रसंग मिलेंगे, जैसे Vajpayee साहब से एक पत्रकार लगभग दुस्साहस भरे अंदाज में पूछ लेती है कि कितने अफेयर्स रहे आपके, तो वो जवाब देते हैं कि अफेयर्स की सार्वजनिक रूप से चर्चा नहीं की जाती। ऐसे बहुत सारे प्रसंग हैं। मैं आखिरी में Sagarika, हाँ,
एक बहुत ही फनी स्टोरी है जो Vajpayee जी ने नानाजी देशमुख के साथ हुआ था। Vajpayee के एक डिनर हो रहा था ना Appa Ghatate के घर में, और नानाजी देशमुख थे हेली रोड अपार्टमेंट में, और बहुत सारे डिनर्स होते थे और Vajpayee आते थे वहाँ।
हेली रोड वाले फ्लैट में
Vajpayee, राजकुमारी कौल और मिस्टर कौल एक साथ आते थे,
ब्रजेश, हाँ,
Brij Narayan Kaul. और तो एक डिनर चल रहा था और उस डिनर में नानाजी देशमुख ने कहा कि दीनदयाल उपाध्याय मेरे सपने में आए हैं और उन्होंने कहा कि चिकन मत खाओ। तो Vajpayee ने उसी समय मुड़कर बोला कि अरे नाना जी, इतने बड़े आदमी आपके सपने में आते हैं और इतना ही कहते हैं कि चिकन मत खाओ। <laughs> तो I think this was a very funny revealing story about Vajpayee. उस कभी कभी वो डिनर में वो पेशावरी सूट पहन के आते थे, शेरवानी, जिस एक शेरवानी जियाउल हक ने भिजवाई थी उनके लिए।
एक तो जियाउल हक ने भिजवाई थी
तो पूछा गया कि Vajpayee जी आप तो बड़े अच्छे लग रहे हैं, आप पठान सूट में।
पठान सूट में,
तो Vajpayee ने कहा कि मैं देश का गुलाम हूँ, वेश का नहीं।
क्या बात है।
<laughs> एक और भी ऐसे एक किस्सा है कि Vajpayee 1989 went to New York, उनको बीमारी थी और वो वापस फिर, और उन्होंने उस समय बहुत बीमार पड़ गए, कैंसर का डायग्नोसिस हो गया।
यस, किडनी का इशू था,
तो उन्होंने एक कैंसर का एक थोड़ा सा कैंसर का डायग्नोसिस भी आया।
कैंसर था, किडनी का इशू था,
तो उस समय Vajpayee जी ने कविता लिखी, मौत से ठन गई, मौत से ठन गई।
ठन गई मौत से ठन गई,
तो वो कविता केम टू इंडिया और संघ परिवार बड़े उत्सुक हो गए कि क्या हुआ, क्या हुआ, क्या Vajpayee जी का बहुत बुरा हाल है, क्या है कि ऐसे लिख रहे हैं कि मौत से ठन गई, you know is he dying, is something very wrong, क्या है क्या है। तो ऐसा फिर ऐसा हुआ कि वो कैंसर का डायग्नोसिस कुछ माइनर सी चीज़ थी, ज़्यादा कुछ सीरियस नहीं था, तो वो अच्छे होकर के वापस आ गए। और जब वो वापस दिल्ली में लैंड किए ऑन पालम एयरपोर्ट, पूरा एयरपोर्ट भरा हुआ था, सारे कार्यकर्ता आ चुके थे। और शिव कुमार जी ने ये स्टोरी मुझे बताई, जो निजी सहयोगी ने मुझे ये बताया कि शिव कुमार ने Vajpayee को दिखाया कि देखिए Vajpayee जी कितने लोग हैं, इतने सारे कार्यकर्ता आए हैं आपको देखने के लिए।
उनके निजी सहयोगी है।
तो Vajpayee ने कहा कि हाँ, वो ये सोच रहे हैं कि अभी तो मौत का दस्तावेज लिखकर भेजा था, अब जिंदा कैसे लौट रहा है। <laughs>
एक आखिरी सवाल मेरा, आपको उनके पॉलिटिकल करियर का सबसे हाई और सबसे लो पॉइंट कौन सा लगता है?
हाई पॉइंट मैं समझती हूँ in 1977 when he became foreign minister, जब वो विदेश मंत्री बने in the Janata government, that was his high point, I think.
That was the high point,
That was his, he should have been prime minister at that point.
not being prime minister.
Politically he was at the high point. He was leader of his party, he was minister, Janata Party Jansangh खेमे के थे।
और जनता पार्टी में सबसे ज्यादा लोग भी जनसंघ खेमे के ही थे around 90।
Politically he was, हाँ, जब वो प्रधानमंत्री बने तब तो he was, that was his high point, but he was not, मुझे ये है कि वो politically उतना active नहीं थे। He was not the head of the party, he was not politically.
He was in his prime in 70s.
He should have been Prime Minister in 77. Instead of Morarji Desai becoming Prime Minister, Vajpayee should have been Prime Minister in 1977, I think.
He was young, politically young.
He was, अगर वो उस समय प्रधानमंत्री बनते तो शायद BJP का रास्ता बिल्कुल अलग हो जाता। I think it would have been a very different thing.
Very interesting.
I think it would be very different.
And the most low point?
And the low point, of course, I think, yes, 1984.
84?
1984 was, and 1984,
Because losing election in 1962 at Balrampur was a different thing.
नहीं वो तो he was a different thing, was a different thing.
He one-time MP. And then losing election Gwalior,
No, low point देखिए, सबसे low point मैं कहूँगी was 2004, obviously, when he was finished. It was like 19, नहीं, that was, he knew, I think he was laughing.
or when he lost by one vote in 99.
I think he knew he would come back.
नहीं, but आपने भी लिखा है और everybody के his face was,
हाँ, लिखा, his face was
because Brijesh Mishra और कई लोगों ने लिखा है कि यार हम सिर्फ एक Vote से हार गए।
yeah. But I think he thought कि अभी भी future है, कि अभी हम वापस आ सकते।
2004 में he knew it's a full stop.
2004 was like 1962 for Nehru. Nehru के साथ जो 1962 में हुआ with the Chinese invasion, I think 2004 was like that for Vajpayee, कि अब he knew कि अब अगली बारी अटल बिहारी अब कभी नहीं होगा, अब this was the end.
And this the end of this conversation. Sagarika Ghose की ये किताब जिसके कुछ प्रसंग सुन रहे थे, इसमें बहुत सारी चीज़ें मैंने जानबूझ के छोड़ दी क्योंकि मुझे लगता है कि kitabwala का मकसद थोड़ा सा ऑथर की अप्रोच को समझना होता है और कुछ किताब के आपको ग्लिम्सेस मिले, बाकी अपने तई भी आप लोगों को अपने हिस्से की किताबें एक्सप्लोर करनी चाहिए। ये मैं बोल रहा हूँ और मुझे एक और प्रसंग याद आ रहा है कि वो जो उनको डांट पड़ी, देसी घी की पूड़ियाँ बना रहे थे किचन में और मिसेस कॉल आती है कि क्या कर रहे हैं आप, देसी घी की पूड़ियाँ खा रहे हैं, तो शुद्ध घी की पूड़ियाँ खा रहे हो, तो मैं क्या करूँ, तुम मुझे इतना हरी सब्जियों वाला अशुद्ध खाना खिलाती हो।
This <laughs> Mrs. Kaul आती है क्या देसी पूरी खा रहे हैं, <laughs> अशुद्ध खाना खिलाते हो। <laughs> He was a great man.
What a man.
He was a zinda dil, Rasik, Rasik, रसिक।
He was a great man. Rasik as Pawan Verma says. वो भी कितना मजेदार है कि मैं पवन वर्मा मेरी कविताओं का अनुवाद करते हैं पर मैं भाजपा से खुश नहीं हूँ, तो वाजपेयी कहते हैं खुश तो मैं भी नहीं हूँ अपनी पार्टी से।
हाँ जी, <laughs> तो मैं नहीं हूँ। <laughs> और 1994 में जब सलमान खुर्शीद, देखिए, जब नरसिम्हा राव ने उनको भेजा जिनीवा में for that human rights conference, और वो वापस आ रहे थे और वाजपेयी और सलमान खुर्शीद एक दूसरे के, they were sitting side by side, and Vajpayee Salman Khurshid को पूछा, वाजपेयी ने पूछा कि आप कुछ पियेंगे क्या?
हाँ, yes,
<laughs> फिर वाजपेयी सलमान खुर्शीद ने कहा नहीं, मैं कोका कोला ली।
हाँ, नहीं, उन्होंने कोका कोला ली,
वाजपेयी वहाँ से उठकर चले, सलमान खुर्शीद सो गए, फिर उठ के देखा कि वाजपेयी नहीं थे, फिर देखा बाद में कि ऊपर कमरे में जाके बार में बैठे हैं।
ऊपर वाले कैबिन में चले गए। <laughs> अपनी शर्तों पर भरपूर जिंदगी जी, कमाल के राजनेता, कमाल के ओरेटर Atal Bihari Vajpayee. Sagarika Ghose, आप kitabwala में आई, आपने इतना वक्त दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.
Thank you very much, Saurabh, it's a pleasure.
Kitabwala में किताबों का सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। और कौन सी किताबें और कौन से लेखकों से हमें संवाद करना चाहिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Books you will recommend.
I would recommend first of all Rabindranath Tagore की किताब है गोरा, महाश्वेता देवी की किताब है हजार चौराशीर माँ, 1084 की माँ फिल्म भी बनी हुई है।
1084 की इस पे फिल्म भी बनी हुई है।
I would recommend Gabriel Garcia Marquez. Of course, I think everybody recommends this.
Any specific book of Mark?
100 Years of Solitude, I love it.
Okay,
I would also recommend Nehru's Discovery of India. बहुत अच्छी किताब है और it's written like a novel, मतलब it's beautifully written. And fifth book, I would recommend, I think I would recommend a very book of poetry by a feminist writer in America who I admire greatly, Maya Angelou. और माया एंजेलू की कविताएं मुझे बहुत अच्छी लगती है। एक बहुत ही अच्छी कविता है जो this is my life lesson, still I rise, still I rise, that you can crush me with your stone, you can crush me with your eyes, you can crush me with your hands, you can do what you like with me, but still I rise. So it's a beautiful poem. I love it.
perfect. Thank you, thank you so much.
I would recommend it.
Thank you.